आपके पास एक्सिस बैंक का कोई बढ़िया सा कार्ड नहीं है, नहीं तो एक्सिस बैंक का कोई भी कार्ड नहीं है, आप जितने बार अप्लाई करते हो आपका रिजेक्ट हो जाता है। तो आपके लिए दो ट्रिक इस वीडियो में मिलेगा, तो उससे आपको बहुत आसानी से कार्ड मिल सकता है। हाय, मैं अरिंदम, मेरा वीडियो में आपका स्वागत है। उससे पहले मेरा एक प्रूफ देख लीजिए। मैंने कुछ दिन पहले एक प्रूफ, एक ट्रिक दिया था, जो एक्सिस का जो भी सबसे बढ़िया कार्ड कौन सा है एक्सिस का, वो है ace credit card, ए वाला कार्ड, सॉरी ए वाला कार्ड, ace credit card. क्योंकि ace credit card ऐसा एक कार्ड है, अभी भी आपको ये टू परसेंट मिलता है। इस कार्ड के लिए मैंने एक ट्रिक दिया था, वो ट्रिक देखिए कितना वर्किंग है। भाई ने वो ट्रिक आजमाया और उनको ये मिल भी गया, ace credit card उनको मिल गया वो ट्रिक से। मैं क्यों दिखा रही हूँ, क्योंकि आज मैं एक, आज जो मैं दो ट्रिक आपको बताऊंगा ना, वो ट्रिक आप ध्यान से यूज़ कीजिए, आपको भी ऐसा क्रेडिट कार्ड मिल गया। और उसके साथ मैं आपको और एक बात बताऊं, अगर एक्सिस बैंक का कोई भी क्रेडिट कार्ड आपके पास है, मान लीजिए कोई भी क्रेडिट कार्ड, जैसे माइजोन क्रेडिट कार्ड हो गया, कोई भी क्रेडिट कार्ड, तो आसानी से आप एक्सिस बैंक का कोई भी थ्री क्रेडिट कार्ड ले पाएंगे, मगर उसमें ace credit card नहीं होता है, ठीक है। उसके अलावा आप कोई भी क्रेडिट कार्ड ले पाएंगे, तो आपके पास एक एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। तो ट्रिक कैसा है देखिए, फर्स्ट जो ट्रिक है उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। उस लिंक में आप जाइए, जाने के बाद वहाँ पे अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के बाद आपको पता है मैं ये सारे कुछ यहाँ पे नेम, आपका मोबाइल नंबर सारे कुछ डालना है। उसके बाद आपको सारे कुछ यहाँ पे नेम, आधार नेम, जेंडर जो भी जानना है। देखिए मेन जो प्रॉब्लम आता है वो प्रॉब्लम आता है अगर आपके पास आईटीआर नहीं है, अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आप विदाउट Income Proof कैसे लेंगे, यही प्रॉब्लम होता है। तो इसमें आपको क्या डालना है, देखिए यहाँ पे योर प्रोफेशनल ईमेल आईडी आपने डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए योर एम्प्लॉय टाइप, यहाँ पे आपको अगर आप सैलरी हो तो कोई बात नहीं, अगर बिजनेस नहीं तो आपको सेल्फ एम्प्लॉय डालिए, नहीं तो आपको यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉय डालिए। योर कंपनी नेम, यहाँ पे आप कुछ भी नेम डाल दीजिए। उसके बाद योर करंट डेजिग्नेशन, यहाँ पे आप फार्मर डाल दीजिए, फार्मर, ये ट्रिक वर्किंग होता है, फार्मर डालिए, यहाँ पे फार्मर डालिए। और योर वर्क ईमेल आईडी कुछ भी डालिए, फार्मर डालिए और एग्रीकल्चर सिलेक्ट कीजिए, योर कंपनी नेम यहाँ पे एग्रीकल्चर सिलेक्ट कीजिए और एम्प्लॉयड सेल्फ एम्प्लॉयड कर दीजिए। उसके बाद अप्लाई कीजिए, आपको ना मिल सकता है, क्योंकि मैंने देखा बहुत सारी बार ऐसे एग्रीकल्चर और फार्मर को एक्सिस बैंक बहुत सारी कार्ड दिया है, पहले भी दिया है, अभी भी दे रहा है। तो इसलिए इस ट्रिक को, ट्रिक वन को आप यूज़ करके देखिए आपको मिलता है कि नहीं। अगर आपको इसमें भी नहीं मिलता, एक दो ट्रिक है जो एक भाई ने मुझे शेयर किया, वो है ऑर्गो भाई ने मुझे शेयर किया। कहाँ पे शेयर किया, ये शेयर किया मुझे टेलीग्राम पे। जी हाँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ पे आप भी बहुत बढ़िया बढ़िया ऑफर आपको देखने को, ये मेरा टेलीग्राम का लिंक है, आपको देखने को मिलेगा।
आपका डिस्क्रिप्शन में जाके बहुत मतलब कि यहाँ पे जाके आप ज्वाइंट हो जाइए, बहुत आपका ही फ़ायदा होगा। जैसे देखिए आज कितना कार्ड मिला है, सारे प्रूफ, सारे कुछ, वो ट्रिक वर्किंग है कि कुछ चेंजेस आया है कि नहीं, सारे कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मुझे टेलीग्राम पे अर्घो भाई ने इसको सेंड किया, एक उनको लिंक ऐसे उनको एक पता चला और उसके साथ उन्होंने लिंक भी शेयर किया। तो जो अर्घो भाई ने जो लिंक शेयर किया वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस लिंक से आपको ये वाला ट्रिक लगाना है। वो कौन सा लिंक है? वो है एक्सिस का PLI लोन, लोन का लिंक है। अभी मैं भी चौंक गया था जब मुझे अर्घो भाई ने बताया था कि PLI से उनको मिल गया एक्सिस का क्रेडिट कार्ड, कैसे मिला सारे कुछ मैं आपको बताऊंगा, आप ध्यान से सिर्फ वीडियो देखिए। तो PLI का एक लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक पे आपको जाना है जो अर्घो भाई ने जैसे किया था। और उसके बाद मोबाइल नंबर डालिए, उस आपका date of birth send OTP डालिए। डालने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट योर KYC, इस KYC में डालना है, सबमिट करना है। करने के बाद यह फर्स्ट नेम लास्ट नेम सारे कुछ PAN card date of birth आ जाएगा। यहाँ पे भी सेम, आप अगर सैलरी तो सैलरी नहीं है तो सेल्फ एम्प्लॉय डालिए, उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालिए। डालने के बाद यहाँ पे देखिए सिलेक्ट के लिए, उसके बाद आपको आई कॉन्फर्म, कॉन्फर्म पे क्लिक कर दीजिए। ये एक्सिस का PLI से कैसे उनको मिला है, एक ट्रिक आप ध्यान से देखिए कैसे उनको मिला है, ट्रिक देखिए। उसके बाद देखिए आपको इस तरह सेकेंड इस तरह पेज में एक पर्सनल डिटेल्स और आप कितने दिन तक बिजनेस करते हो, बिजनेस नेम यहाँ पे कुछ नेम डालिए। इसके बाद ऑर्गेनाइजेशन कुछ डालिए, जैसे आपको मैं बताया एग्रीकल्चर या कुछ सेल्फ एम्प्लॉयड डालिए, नेचर ऑफ बिजनेस आप बिजनेसमैन डालिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन दीजिए। हो गया। होने के बाद आपका इस तरह एक पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको बताया गया है कि लोन आपको किस लिए चाहिए, वो आपको यहाँ पे देना है। तो आदर्श भी एक ऑप्शन है, आदर्श भी दे सकते हो या होम रिपेयर कुछ भी आप सिलेक्ट कीजिए। तो और मैंने कुछ सिलेक्ट किया, आदर्श करके उनको चेक इंटरेस्ट रेट यहाँ पे उन्होंने चेक किया। उसके बाद उनको जो लोन कितना पे कितना इंटरेस्ट है सारे कुछ उनको देखने को मिल गया। उसके बाद उन्होंने कंफर्म details, देखिए यहाँ पे लोन ऑफर आ गया, उसके बाद कंफर्म details उन्होंने किया। करने के बाद उनको देखिए सेकेंड पर्सनल details देने के लिए बोला था, पर्सनल details उन्होंने फिलअप किया। उसके बाद उनका एड्रेस आ गया, कन्फर्म एड्रेस कर दिया। करने के बाद लास्ट पेज, लास्ट पेज में देखिए लोन डिस्ट्रीब्यूशन, इस तक उन्होंने नहीं गया। उसके पहले मतलब कि ये कंफर्म कर दिया। करने के बाद उनको लोन लेने के लिए बैंक में सारे details देना पड़ता, उस पेज में जाके वो बैक कर दिया, नहीं लिया, लोन नहीं लिया। इसमें ट्रिक लगा दिया उन्होंने। क्या बताया उन्होंने, उसके बाद उन्होंने स्टॉप कर दिया। तो उनके बाद उनके पास कॉल आ गया, कुछ दिन के बाद एक्सिस के तरफ से उनके पास कॉल आया था कि आपने पर्सनल लोन के लिए इंटरेस्ट दिखाया था। उन्होंने बताया हाँ मैंने दिखाया था। तो आपने लोन क्यों नहीं लिया? तो उन्होंने बताया, अर्घो भाई ने बताया था, देखिए सर उसमें जो मैंने इंटरेस्ट देखा था बहुत ज़्यादा था, उतना इंटरेस्ट में मुझे लोन नहीं लेना है, मुझे कोई ऑफर बताइए जिसमें बहुत कम लो इंटरेस्ट में लोन लेना है। तो इस तरह से एक्सिस बैंक से और भी कॉल आया, उनके पास और भी दो तीन दिन से कॉल आया था, उन्होंने फिर जाके बताया। तो एक ऑफर एक्सिस बैंक ने उनको दिया था कि थ्री मंथ्स तक आपको एक ऑफर मिलेगा, लोन अमाउंट आपको मतलब कि आपको ये भी आपने देखा कि जीरो परसेंट इंटरेस्ट में लोन मिलता है, सिर्फ आपको प्रोसेसिंग फ़ी देना है और टैक्स देना है। तो इस तरह एक ऑफर अर्घो भाई को एक्सिस बैंक ने दे दिया, ठीक है। तो एक्सिस भाई जब दिया था तो अर्घो भाई ने वो एक्सेप्ट कर लिया। उसके बाद जो अमाउंट अर्घो भाई को मिला था वो मोबीक्विक एक्स्ट्रा में उन्होंने इन्वेस्ट कर दिया एज ए कुछ मतलब कि प्रॉफिट करने के लिए, और उसमें उनको जीरो परसेंट इंटरेस्ट में लोन मिला था। इस थ्री महीने में अर्घो भाई ने क्या किया, लोन का जो ईएमआई था थ्री महीने तक उन्होंने एक भी मिस नहीं किया, सारे टाइमली पेमेंट किया, ठीक है, सारे टाइमली, एक भी पेमेंट नहीं, मिस नहीं किया। थ्री मंथ के बाद उनका लोन खत्म हो गया। उसके बाद फिर से एक्सिस बैंक के उनके, उनके तरफ से कॉल आया था, सर आपका तो लोन जो हिस्ट्री था बहुत बढ़िया था, आपने सारे कुछ दिया है, अभी आपको और एक ऑफर मिलता है सर, आप ये वाला लोन ले लीजिए। तभी अर्घो भाई ने क्रॉस कर दिया, मतलब कि नहीं बताया उन्होंने। उसके बाद उसके बाद उन्होंने एक्सिस का एक क्रेडिट कार्ड अप्लाई किया था, माई जोन क्रेडिट कार्ड, उनको क्रेडिट कार्ड अप्रूव हो गया, उनको क्रेडिट कार्ड मिल गया। देखिए प्रूफ भी उन्होंने सेंड किया। मतलब यहाँ पे क्या क्या हुआ था, देखिए एक्सिस बैंक के साथ उनका रिलेशन पहले क्या था, कुछ रिलेशन नहीं था, मतलब कि उनको उनके पास सिबिल था, मगर उनके पास कोई एक्सिस ने बार बार उनको रिजेक्ट किया था, उनका क्रेडिट कार्ड एप्लीकेशन रिजेक्ट हो रहा था, ठीक है। एक्सिस ऐसे विदाउट Income Proof नहीं देता है इतना आसानी से। उसके बाद अर्घो भाई ने क्या किया, एक रिलेशन क्रिएट किया कि ऐसे PLI मतलब कि एक्सिस का जो लोन है उसके, और उन्होंने वहाँ पे भी ट्रिक लगा दिया कि ऐसा कोई ट्रिक, क्योंकि देखिए चार्जेस ज़्यादा देने से तो कोई फायदा नहीं, ऐसा ट्रिक उन्होंने लगाया। दो तीन दिन से उनको कॉल आया कॉल आया और, और उन्होंने इतना बार्गेनिंग किया, इतना बार्गेनिंग किया, उसको जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे लोन मिल गया, सिर्फ प्रोसेसिंग फी देना पड़ा और टैक्स देना पड़ा। ऐसे में क्या हुआ, एक्सिस बैंक के साथ उनको अभी एक्सिस बैंक को भी पता चल गया जब उन्होंने उसके बाद सारे, और अगर आप इस ट्रिक को यूज़ करते हो तो आपको भी टाइमली, टाइमली जो लोन आप लेंगे उस टाइमली आपको पेमेंट करना है। ऐसे में क्या होगा, आपका सिबिल भी इंक्रीज होगा, ठीक है, और एक्सिस बैंक के साथ आपका रिलेशन भी अच्छा हो जाएगा। देखिए रिलेशन जब अच्छा हो जाए, बैंक को जब विश्वास हो जाए कि नहीं ये जो बंदा है, ये बंदा मेरे टाइमली मेरा क्रेडिट कार्ड का जो बिल जनरेट होगा वो टाइमली पेमेंट कर देगा, तो उसके बाद आपको बैंक आसानी से आपको बैंक क्रेडिट कार्ड दे देगा, जैसे अर्घो भाई के दे दिया। अर्घो भाई ने एक ट्रिक आजमाया था, ये ट्रिक मुझे शेयर किया, तो मैंने सोचा ये बिल्कुल नया ट्रिक है, आप लोगों को भी दे दूँ। मगर मैं लास्ट में एक ही बात बताऊंगा, आप इस ट्रिक को यूज़ कीजिए कि अगर आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट में मिलता है तभी जाके लोन लीजिए, अगर आपको जीरो परसेंट पे नहीं मिलता है तो मत लीजिए, ठीक है, क्योंकि देखिए ज़्यादा अमाउंट देने से कोई फ़ायदा नहीं, आप यूज़ कीजिए जीरो परसेंट वाला ट्रिक, ठीक है, तो आपको भी मिलेगा, क्योंकि अर्घो भाई को अगर मिला है तो आपको भी मिलेगा। और इस तरह से एक भी पेमेंट मत मिस कीजिए, रिलेशन कीजिए एक्सिस बैंक का, उसके बाद अप्लाई कीजिए। और अगर आपको PLI से नहीं करना है तो फर्स्ट जो मैंने ट्रिक बताया उस ट्रिक से कीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल गया, वहाँ पे जाके अप्लाई करके भी कीजिए। अगर आपको मिल जाता है तो बढ़िया, अगर नहीं मिलता है फिर भी नहीं मिलता तो सेकेंड ट्रिक को यूज़ कीजिए। सेकेंड ट्रिक का प्रूफ के साथ मैं आपको दिखाया। देखिए बिल्कुल नया ट्रिक है। अभी और एक बात, बहुत सारी भाई अभी कमेंट करेगा सर इस ट्रिक से नहीं मिलता है, नहीं, क्योंकि देखिए credit card to bank transfer जो मैं ट्रिक देता हूँ वो इंस्टेंट क्यों मिलता है पता है आपको? क्योंकि वो ऑल यूज़र इंस्टेंट होता है। और ये वाला जो क्रेडिट कार्ड का जो मतलब कि क्रेडिट कार्ड का मिलने का जो ट्रिक वो आपको सही तरीके से करना होगा और बैंक का डिसीजन के ऊपर होता है। अगर बैंक को लगता है आपको देगा तो देगा, मगर ये ट्रिक मुझे बहुत अब अच्छा लगा क्योंकि देखिए सिविल अच्छा होता है, रिलेशन अच्छा है तो आपको बैंक आसानी से देता है, ये मुझे पता है क्योंकि मुझे भी इतना कार्ड और एक्सिस बैंक पे जब एक कार्ड आपको मिल जाए तब आसानी से आप आराम से और भी दो कार्ड ले पाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।